आज हम बनाएँगे tasty healthy palak ke parathe। इसे बनाने के लिए एक ग्राइंडर जार में थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्ती लें, एक हरी मिर्च को तोड़ लें, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, वन थर्ड चम्मच सौंफ, तीन चार चम्मच फ्रेश दही लें और इन्हें ग्राइंड कर इनका चटनी बना लें। अब फ्रेश 200 ग्राम पालक के पत्ते लें। पालक के सिर्फ़ पत्ते ही लें, डंठल नहीं, और इनमें आधा ग्लास पानी डालकर इन्हें बॉईल कर लें। जब ये सॉफ्ट हो जाए, इन्हें निकाल कर ठंडा कर लें और इन्हें ग्राइंड कर इनका पेस्ट बना लें। अब एक बर्तन में एक कप गेहूँ का आटा लें, इनमें दो तीन चम्मच बेसन डालें, वन थर्ड चम्मच नमक, जीरा, दो तीन चम्मच ऑयल डालें और इन्हें मसल मसल कर अच्छे से मिक्स कर लें। अब इनमें पीसी हुई धनिया मिर्च की चटनी डालें और साथ ही पालक का पेस्ट डालें। इन्हें मिक्स करते हुए सॉफ्ट डो तैयार करें। अब इनमें एक चम्मच ऑयल लगाकर इन्हें चिकना कर लें और डो से एक छोटा सा लोइया तोड़ें। इन्हें बेल कर रोटी सा सेप दें और ऑयल से ग्रीस कर इनका एक फोल्ड करें, फिर से ऑयल लगाएँ और दूसरा फोल्ड करें। इन्हें फिर से बेल कर बड़ा करें और तिकोन पराठे का सेप दें। इन्हें गर्म गर्म तवे पर डालें और घी या ऑयल लगाकर इन्हें पलट पलट कर तल लें। जब ये गोल्डन कलर के हो जाए, इन्हें प्लेट में निकालें और इसी तरह से सारे पराठे तल लें और इन्हें खट्टी मीठी चटनी या तीखी चटनी के साथ सर्व करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।